Welcome to Shrivastav classes. तो भाई अभी मैंने कुछ टाइम पहले अपडेट दी थी कि थर्ड सेमेस्टर का और फ़िफ्थ सेमेस्टर का बीकॉम प्रोग्राम का रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है, जो भी आपके एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर 2022 में हुए थे उन बच्चों का। कुछ बच्चे ऐसे हैं भाई किसी का जो है रिज़ल्ट शो नहीं करा, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, कुछ टाइम वेट करो, आप लोगों का भी जो है रिज़ल्ट शो हो जाएगा। अब भाई जब बच्चों ने रिज़ल्ट वगैरह देखा है तो बहुत से बच्चों का भाई एबसेंट वगैरह भी आया हुआ है और बहुत से बच्चे ऐसे हैं भाई जिन लोगों को फेल कर दिया गया है, ER दे दिया गया है। तो इस चीज़ के लिए भाई आप लोगों को आगे क्या करना है मैं आप लोगों को सब कुछ जो है इस वीडियो में इन्फॉर्म करता हूँ। देखो भाई सबसे पहली चीज़, अगर आप लोगों की AB दे दी गई है यानी कि एबसेंट दे दिया गया है तो, तो भाई it means आप लोगों का जो है एग्ज़ाम आपने नहीं दिया है, ऐसा बोला गया है आप लोगों को AB देकर। तो अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो भाई आप एस ओ एल ऑफिस पहुँच जाओ, वहाँ पे जो अपनी अटेंडेंस शीट है वो अपने कैंपस से जहाँ पे आपने एग्ज़ाम दिया था वहाँ से लीजिए और वो एस ओ एल ऑफिस में जाके सबमिट करा दीजिए, फिर वो जो आपकी प्रॉब्लम जो है रिजॉल्व हो जाएगी। बात करते हैं भाई उन बच्चों के जिनका जो है फेल हो चुके हैं या जिनका जो है ER दे दिया है। तो भाई ऐसे में आप लोगों के पास दो ऑप्शन है, दो नहीं तीन ऑप्शन है। तीन ऑप्शन में आप लोगों के पास भाई पहला है आप लोगों को आप रीचेकिंग करा सकते हो, दूसरा ऑप्शन है रिवैल्यूएशन करा सकते हो और तीसरा ऑप्शन है भाई आप लोगों को दोबारा एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। अब देखो भाई अगर आप लोगों को पता आपने पेपर जो है बहुत अच्छा करके आए थे उसके बावजूद भी जो है फेल होगा, अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि आप फेल नहीं हो सकते उस सब्जेक्ट में तो, तो आप रिवैल्यूएशन या रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। इस चीज़ के अप्लाई करने के लिए भाई आप लोगों को जो है एस ओ एल कैंपस में विजिट करना पड़ेगा। ऑफलाइन ही इसके फॉर्म भरे जाते हैं। फीस जो है भाई आप लोगों की हज़ार रुपये के आसपास लगने वाली है पर सब्जेक्ट, और इसके फॉर्म जो है ऑफलाइन ही आप लोगों को भरने के लिए मिलेंगे। और इसका जो भाई रिजल्ट वगैरह है मैं आप लोगों को पहले बता दूँ तीन से चार महीने लग जाते हैं भाई, तीन महीने आप दो से तीन महीने जो है मान के चलिए इसका रिजल्ट आने में। बाकी फिर आप लोगों की इच्छा है आप कराना चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। अब जो तीसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन आप लोग जो है इसका दोबारा पेपर दे सकते हो। दोबारा पेपर होगा कब भाई आप लोगों को बता दूँ मैं, दोबारा जो आप लोगों का एग्ज़ाम है वो जो है भाई आप लोगों का नवंबर दिसंबर 2023 में जाकर होगा, जब आप लोगों का दोबारा से थर्ड या आप लोगों का फ़िफ्थ सेमेस्टर रिपीट होगा, तब जाके नवंबर दिसंबर 2023 में आप लोगों का जो है एग्ज़ाम कराया जाएगा दोबारा से। और उसी टाइम पे भाई आप लोगों के फॉर्म निकलेंगे ER फॉर्म के लिए भी, तो उसी फॉर्म में जो है आप लोगों को ये सब्जेक्ट भी सिलेक्ट करने पड़ेंगे, तब जाके आपका नवंबर दिसंबर में जो पेपर जो है हो जाएगा। बाकी भाई कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो ये पूछ रहे हैं कि भाई बाकी कोर्सेज का रिजल्ट वगैरह कब तक आएगा, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बाकी कोर्सेज का भी रिजल्ट जो है बहुत जल्दी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे आज आप लोगों का बीकॉम प्रोग्राम का आ गया, बहुत जल्दी बाकी कोर्सेज का भी आप लोगों को बहुत जल्दी देखने के लिए मिल जाएगा। जब भी आएगा इन्फॉर्म ज़रूर कर रहा हूँ। फिलहाल के लिए ये अपडेट करना था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।